jai mata di दोस्तों, स्वागत है आपका Chamatkari Totke चैनल पर। दोस्तों, हिंदू धर्म में navratri को एक बहुत ही पवित्र अवधि माना गया है। हर वर्ष अश्विनी माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से लेकर नवमी तिथि तक शारदीय नवरात्रि मनाई जाती है। इन नौ दिनों में जगत जननी आदिशक्ति maa durga की नौ शक्ति रूपों की पूजा की जाती है। साथ ही नवदुर्गा के नियमित नौ दिनों तक व्रत उपवास रखा जाता है। जगत जननी maa durga की महिमा अपरंपार है। अपने भक्तों पर विशेष कृपा बरसाती हैं और उनके सभी दुख हर लेती हैं, वहीं दुष्टों का संहार करती हैं। साधक भक्ति भाव से जगत की देवी maa durga की नौ दिनों तक पूजा करते हैं। आइए जानते हैं शारदीय नवरात्रि की तिथि, घट स्थापना, शुभ मुहूर्त एवं कुछ विशेष उपाय। तो वीडियो को पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि आपको नए अपडेट्स मिलते रहें। दोस्तों, पंचांग के अनुसार इस साल अश्विनी माह की शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि का आरंभ तीन अक्टूबर सुबह बारह बज के उन्नीस मिनट से हो रहा है और चार अक्टूबर को सुबह दो बजकर अट्ठावन मिनट पर समाप्त होगी। उदय तिथि के अनुसार तीन अक्टूबर गुरुवार से शारदीय नवरात्रि आरंभ हो रही है, जो बारह अक्टूबर शनिवार के दिन समाप्त होगी। पंचांग के अनुसार navratri के पहले दिन माँ शैलपुत्री की पूजा अर्चना की जाती है और साथ ही लोग कलश स्थापना भी करते हैं। कलश स्थापना के लिए शुभ मुहूर्त तीन अक्टूबर को सुबह छह बजकर उन्नीस मिनट से सात बजकर तेईस मिनट तक है। साथ ही अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बजकर बावन मिनट से लेकर बारह बजकर चालीस मिनट तक है। इस बार शारदीय नवरात्रि गुरुवार के दिन शुरू हो रही है। ऐसे में माता रानी का वाहन इस बार पालकी रहेगी। दरअसल navratri में माता रानी का धरती पर पालकी में आना अच्छा संकेत नहीं माना जाता है। इससे देश दुनिया को आशंकी महामारी या फिर प्राकृतिक आपदा का सामना करना पड़ता है। वहीं माता रानी का चरणायुध प्रस्थान करने से जीवन में दुख और अशांति बढ़ सकती है। दोस्तों, अगर आप navratri के दौरान भक्ति भाव से कुछ विशेष उपाय करते हैं तो maa durga प्रसन्न होकर आपको आशीर्वाद प्रदान करती हैं। इससे न सिर्फ आपका भाग्य बदल सकता है बल्कि घर में सुख समृद्धि भी आती है। पहला उपाय, अगर आपके घर में पैसों से जुड़ी समस्या लगातार बनी रहती है तो navratri के दिन कलश स्थापना करने से पहले नारियल और सूजी का ये उपाय जरूर करें। एक सूखा नारियल लें और सूजी को घी में भून कर उसे नारियल के अंदर भर दें। फिर कलश स्थापना करने के बाद इस नारियल को घर के आसपास स्वच्छ जगह पर मिट्टी में दबा दें। कहा जाता है कि चींटियां इस सूजी को खाएंगी तो आपकी आर्थिक समस्या के साथ अन्य दिक्कतें भी दूर होंगी। दूसरा उपाय, जिन लोगों के घरों में रोजाना लड़ाई झगड़े होते हैं या किसी न किसी वजह से आपस में मनमुटाव की स्थिति बनी रहती है, उन्हें शारदीय नवरात्रि के शुभ अवसर पर एक पीले कपड़े में लौंग का एक जोड़ा बांधकर घर के किसी कोने में टांग देना चाहिए। इस उपाय को करने से घर में विवाद समाप्त होता है, साथ ही पैसों से जुड़ी दिक्कतें भी दूर होती हैं।
वहीं इस उपाय को करते समय इस बात का ध्यान रखें कि उपाय बेहद ही गुप्त तरीके से किया जाना चाहिए। तीसरा उपाय, यदि आप किसी व्यापार से जुड़े हैं और आपका व्यापार मंदा चल रहा है तो navratri के नौ दिन पान के पत्तों से जुड़े ये चमत्कारी उपाय जरूर करें। navratri के नौ दिन पान के पत्ते के दोनों ओर सरसों तेल लगाकर माता दुर्गा के चरणों में अर्पित कर दें। रात को सोते समय इस पत्ते को अपने तकिए के नीचे रख लीजिए। ऐसा माना जाता है कि इस उपाय को करने से व्यापार में वृद्धि होती है और मुनाफा भी ज्यादा होता है। चौथा उपाय, अगर आप आर्थिक संकट से जूझ रहे हैं तो आपको navratri के पहले पाँच दिनों में एक पान के पत्ते पर चंदन से ओम ऐं ह्रीं क्रीं चामुंडाय विच्चे मंत्र लिखकर माता रानी को चढ़ाएं। ये माता का बीज मंत्र है। फिर नवमी के दिन इन पत्तों को लाल कपड़े में बांधकर तिजोरी में रख दें। इससे आपकी आर्थिक समस्या दूर हो जाएगी। पांचवा उपाय, अगर आप देवी दुर्गा को शीघ्र प्रसन्न करना चाहते हैं तो navratri के नौ दिनों में पूजा के दौरान पान के पत्ते पर गुलाब की पंखुड़ी रखें और इसे देवी को अर्पित करें। फिर नवमी की पूजा करने के बाद सभी पत्तों को नदी के जल में प्रवाहित कर दें। इससे माँ दुर्गा जल्दी प्रसन्न होंगी और घर में सुख समृद्धि भी बढ़ेगी। छठा उपाय, घर की बरकत बढ़ाने के लिए navratri में किसी भी दिन सुबह स्नान कर साफ कपड़े में अपने सामने मोती शंख को रखें और उस पर केसर से स्वास्तिक का चिन्ह बना लें। इसके बाद श्री ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमा मंत्र का जाप करें। मंत्र का जाप स्फटिक माला से ही करें। मंत्रोच्चारण के साथ एक एक चावल इस शंख में डालें। इस बात का ध्यान रखें कि चावल टूटे हुए ना हो। इस प्रयोग को लगातार नौ दिनों तक करें। इस प्रकार रोज एक माला जाप करें। उन चावलों को एक सफेद रंग के कपड़े की थैली में रखें और नौ दिन के बाद चावल के साथ शंख को भी उस थैली में रखकर तिजोरी में रख दें। सातवां उपाय, इंटरव्यू में सफलता के लिए navratri में सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद सफेद रंग का सूती आसन बिछाकर पूर्व दिशा की ओर मुख करके उस पर बैठ जाएं। अब अपने सामने पीला कपड़ा बिछाकर उस पर एक सौ आठ दानों वाली स्फटिक की माला रख दें और इस पर केसर व इत्र छिड़क कर उसकी पूजा करें। इसके बाद धूप दीप और अगरबत्ती दिखाकर इस मंत्र को इकतीस बार बोलें। इस उपाय को ग्यारह दिन तक करने से वह माला सिद्ध हो जाएगी। जब भी इस किसी इंटरव्यू में जाएं तो इस माला को पहन कर जाएं। ये उपाय करने से इंटरव्यू में सफलता की संभावना बढ़ सकती है। मंत्र है ओम ह्रीं वाग्यवादिनी भगवती मम कार्य सिद्ध कुरु कुरु फट स्वाहा। आठवां उपाय, मनचाही दुल्हन के लिए navratri के दौरान जो भी सोमवार आए उस दिन सुबह किसी शिव मंदिर में जाएं। वहां शिवलिंग पर दूध, दही, घी, शहद और शक्कर चढ़ाते हुए उसे अच्छी तरह से साफ करें। फिर शुद्ध जल चढ़ाएं और पूरे मंदिर में झाड़ू लगाकर उसे साफ करें। अब भगवान शिव की चंदन, पुष्प एवं धूप दीप आदि से पूजा करें। रात दस बजे के बाद अग्नि प्रज्वलित कर ओम नमः शिवाय मंत्र का उच्चारण करते हुए घी से एक सौ आठ आहुति दें। अब चालीस दिनों तक नित्य इस मंत्र का पांच माला जाप भगवान शिव के सामने करें।
इससे शीघ्र ही आपकी मनोकामना पूर्ण होने के योग बनेंगे। नौवां उपाय, navratri में कन्या पूजन का विशेष महत्व है। navratri के अष्टमी और नवमी के दिन कन्या पूजन किया जाता है। धार्मिक मान्यता है कि navratri के दौरान छोटी छोटी कन्याओं को भोजन कराने से माता रानी प्रसन्न होती हैं और अपनी कृपा बरसाती हैं। कन्या पूजन करने के बाद ही navratri की पूजा सफल मानी जाती है। जो भक्त navratri के समय कन्या पूजन करते हैं, उनका घर का भंडार सदैव धन्य धान्य से भरा रहता है। साथ ही उनके घर में शांति और खुशियां भी बनी रहती हैं। दसवां उपाय, माता दुर्गा को गुड़हल का फूल अत्यधिक प्रिय है। navratri के पहले दिन से ही गुड़हल का पुष्प अर्पण करने से माता दुर्गा प्रसन्न होती हैं और भक्तों को मनवांछित फल प्रदान करती हैं। अगर आपके घर के आंगन में तुलसी का पौधा नहीं लगा है तो navratri में इसे जरूर लगाएं। तुलसी लगाने और पूजन करने से मां दुर्गा प्रसन्न होकर जातक पर अपनी कृपा दृष्टि बरसाती हैं। तो दोस्तों, ये थे navratri के कुछ विशेष उपाय। इसी तरीके के और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। jai mata di.